दोस्तो हाजरें खोर रिपोर्ट लाएके ते आज दिये रिपोर्ट बहुत ही महत्पूरण रिपोर्ट है साल 2015 श्री गुरु गरंच साहब जीदियां हुईयां बेद्मियां बुर्जवाहार सिंग वाला बरगाड़ी दे विच दर्ज होए तिन अलाग मुकदमे एफ आई आर्स इना मुकदमियां दे समन्ध दे विच गिरफतार कीते गए अद्दे दर्जन तो वाद मुल्जम अते इना दा मस्टर माइन जिस उत्ते केस दर्ज कीता गया तेरे सचे सौदे दा मुकी गुर्मीत राम रहीम दोस्तो बेद्मी दिना जुड़े हुए इना मुकदमे आदा ट्राइल जोकी चंडिकर दी अदालत दे विच जफरीत कोड़ दे अदालत तो शिफ्ट हों तो बाद चारी सी उस ट्राइल उत्ते उस मुकदमे उत्ते रोक लाती गई है ग्यारा मार्च नू पंजाब अते हर्याना हाई कोड दे एक सिंकल जज बेंच जस्टिस विनूद परदवाज दे बेंच वन्लो एफैसला सुनाया गया ते एक बहुत वड़ी रिलीफ बहुत वड़ी राहत दित्ती गई गुर्मीत राम रहीम नू गुर्मीत राम रहीम तो पहला इस मामले दे बिच घेठले पद्दरते साजश काडे महिंदर पाल बिट्टू तो हेठा थले शक्ती सिंग सुखजिंदर सन्णी रंदीप नील रंजीत पोला नरेश कुमार वरिंदर कटारिया और किनने ही लोग इस मामले दे बिच नाम जटसान गुर्मीत राम रहीम नू कुछ साल पहला ही विशेश जांच टीम SIT ने इस मामले दे बिच नॉमिनेट किता सी बुक किता सी ते हाल ही दे बिच अपा रिपोर्ट बना चुके हैं तकरीबन चार हफते पहला ही प्रदीब कलेर ओस वांटिड प्रोक्लेमल ओफेंडर जो की गुर्मीत राम रहीम दे डेरे दे ना जुड़ा हुए से उस ते पलिटिकल विंग दा हैड सी उस ने 184 CRPC दे चंडी कर दी है अदालत दे मानियों जज दे सामने अपन पते हरैना हाई कोट ने एक बहुत बढ़ दीर रहत गुर्मीत राम रहीम नू केड़े तक्नीकी ते लीगल पॉइंट्स उत्ते रित्ती है आज दी इस रिपोर्ट दे विच मैं एही एक्जामेन करांगा लेकिन मैं थो नोए दासदा की अदालत ने एक अजेहा कह लिए जो की कानूनी पाशा दे विच लीगल जूरिस्प्रूडेंस दी जूडी होई जागन टर्मिनालिजी दे विच सब सलेंश्यों देना नालो जानाया जानदा है उस दी वर्तों करके पहला कुछ साल पहला पंजाब अते हर्याना हाई कोट विच दो अलाग अलाग म मुकदमे नू एक हायर बेंच नू रेफर कार दे होया हेटली अदालत दे भी चाल रे ट्रायल होते रोक लाती गई है तो इस सब सलेंश्यों किये है इस दी अपा चर्चा भी कारनी है मामले दे वाक्ष वाक पहलो नू आज इसे रिपोर्ट दे विच मैं खंगाल लागा लेकिन सब सलेंश्यों दा मतलब ए है कि कोई अजेही गल जो की कारता दिती जाए लेकिन उसनू बयान ना किता जाए मिसाल दे तौर दे होते जे दो प्रेमी आपस दे विच प्रेम संबंध बनाता लेंदे ने लेकिन उना वलनो इजहारे महबद कदे नहीं कीता जान दा तो फिर बात दे विचे जेही स्तिती बाण जान दिये जदो एक प्रेमी दूसरे उते इलजाम लाए कि तू मेरे नाल व्या क्यों नहीं करांदा तो दूसरा प्रेमी कह सकता है कि मैं तेनू कदे भी प्यारता कीता ही नहीं या प्यार दे करन बारे कुछ कहा ही नहीं ए अब गोर गहराई दे विच इस फैसले दी रोश्णी दे विच इस नो एक्जामे जरूर करांगे लेकिन मोटी मोटी जडी चीज आज दी स्तिती दे विच बहुत ही टोकुमी मान दी है वह है कि अदालत ता कह रही है सब सैलेंशो ते साथे पंजाब दे लीडर ओ लीडर जो सब सैलेंशो एंड सब सैलेंट ने ते इस तो अगली कड़ी जडी की मैं अपने बुलनों जोड़ी है कि सब फड़े भी जानगे ओई अर्विंद केजरी बाद जो की पंजाब आके एक हैके गए कि बेदवियने केसा दे विच अपा इंसाफ करांगे आज जेल दे पिछे 11 मार्च नो ए फैसलां दा है ए सुते नाता सरकार ने जिता कोई प्रतिकरम देता है नहीं पंजाब दी किसी बड़ी प्लिटिकल पार्टी किसे लीडर ने अपनी जुबान तक हुली है मैं पिछली रिपोर्ट दे विच भी जिकर कीता सी लेकिन अज उसारे दे सारे लीड जेल ना दे विच क्यों जा रहे ने मुद्दे अलग ने शराब को टाले नू लाए कि कर्मिन केजरी बाल नू जेल दे विच पाया गया है लेकिन सब सैलेंशो सब सैलेंट ते सब फड़े जानगे मैं नू लगदा किते ना किते जिदा कुद्रत दा इंसाफ है ओ एही है लेकिन खेर आज आपा इस सबाबनात में मुद्दे उत्ते गालबात नू थोड़ जाल लीगल ते टेक्निकल पक्षों करांगे तो आज शुरुआत करनें इस रिपोर्ट दी ते समझन दी कोशिच करांगे 21 पंजाब ते हरैना हाई कोड दे इस पेंच ने इना जजज साह ने इस मामले दे बिच गुर्मी तरहम रहीम ने इक वड़ी रहा दिती उना पास सारे जानते हैं कि श्री गुरुगरंद साहब जी दी बेद मिया जून 2015 तो लेके अक्तूबर 2015 दी दरम्यान होई हैं बुर जबार सिंग भाला तो श्री गुरुगरंद साहब जी दी बीड नावावी होई हैं इस मामले दे जिरी शुरुआती जांसी ओस विच सिख हाड लाइनर्स ते रेडिकल्स दी रोल ते पूमी का दा जिकर उठता है उस वक्ते जांच अधिकारियाने सब तो पहला रुपिंदर सिंग अते जस्विंदर सिंग नो गिरफतार किता जो की जवार सिंग वाला बरगाड़ी अते पोस्टर कांड इना दी पड़ताल नो सेंट्रल ब्यूरो फिंवेस्टिगेशन नो देता गया उन्हें एक प्रक्रिया है एक कानूनी तरीका है जिस जरीए किसी भी राजबलनों जे सीबिय नो जांच दिती जानी होंती है तो सेक्श मामले भी हो सकते ने उनना दी पड़ताल सेंट्रल ब्यूरो फिंवेस्टिगेशन नो दनता है तो जदो सूबे बोलो नोटिफिकेशन कीती जान दी है काती जान दी है सरकारवनों उस्तो बाद ए मामला डेपार्टमेंट ऑफ परसोनल मिनिस्ट्री सेंट्रल मिनिस्ट्री कोल जान दा है जो कि बाद दे विच एक सेक्शन छे दी इसे DPSC एक्ट सेक्शन छे दी नोटिफिकेशन करके फिर इस मामले नों सीबे नो दित्ता जान दा है यानि कि स्टेट गौर्रमेंट टू सेंटर गौर्रमेंट डिपार्टमेंट ऑफ परसोनल ते उस्तो बाद सेक कोई भी ठोस परताल नहीं कर पाई इस दुरान 2017 दे विच पंजाब दे विच सत्ता दा परिवर्तन होया कैप्टन अबरेंदर सिंग की सरकार आई उन्हा बनो आउद्या ही इस मामले दे विच जस्टिस रिटाइड रजीत सिंग कमिशन ऑफ इंक्वारी बठाता गया जिस कोई भी टुकमी ते ठोस कारवाई नहीं कीती है बेग भी बुल्जम ओ नहीं फड़ सकेने या फिर जड़े फड़े होए बुल्जम है गेने उन्हा दी भी क्रिमिनालिटी नू ओ नहीं स्थापत कर पाई ने इस मामले दी जड़ी परताल है ओ सी बे तो वापस लेली होगा आओ जिस्तो बात एक रेजुलूशन स्थाप्स होना है तो नोटिफिकेशन सरकार दो किती जादी है उन्हों दोबारा हुई प्रोसेस होंता है जिमें CBA नों जाज सेक्शन 5 BPSC आक दे तहत नोटिफिकेशन करके सुबह सरकार ने दिती सी उन्हीं से सेक्शन देें समय मलके अते पाक्ते विखे होईयां 2015 दियां ही इना बेद्मियां दे मामले दे विच बनी रंडबीर सिंग खटड़ा दी सिट दे हाथ कई कलू लाग दे ने जिस्तो बाद जून दे जुलाई 2015 दे विच गिरफतारियां कीतिया जान दिया ने तेरे सचे सौधे देना जुड़ा होया महिंदर पाल सिंग बिट्टू दे ओस दे हेठां दी जड़ी लाइन चेन जिसने की 2015 दियां बुर्जबाहर सिंग वाला आते बरगाडी दियां बेद्मियां नो भी अंजाम दिता हूंदा है उना नो गिरफतार कर ला जान दा है तो इस सारे दे सारे मुल्जम अदालतां दा रुख कर देने ते इना वोलो अदालतां दे बिच पेटीशना पाईया जान देने क्योंकि ना दी गिरफतारी खोर मामले दे बिच हो चुकी हुंदी है यानि कि पेटीशन करता बोलो अदालत दे बिच कहा गया हूंदा है कि इस मामले दी बेद भी मामले दी परताल सेंट्रल ब्यूर अफ इन्वेस्टिगेशन कर दी पही है पंजाब पुलस दी सिट नो पंजाब पुलस दी तिफ्टीशिया टीमा नो इस इन्वेस्टिगेशन नो अग्गे बदानदा कोई हाक नहीं है जो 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 इस पेटीशन नो हाई कोट दे विच पाया जानदा है जनरी 2019 दे विच एक कहम फैसला हनदा है जो कि जस्टिस राजन गुपता दी सिंगल बेंच दी कोट वलो सुनाया जानदा है इस विच क्या जानदा है कि इस मामले दी पड़ताल सीबी ए तो वापस पंजाब पुलस कोल आनी बनदी है क्योंकि एस मतलग विधान सबादे विच एक रेजिलूशन पास किता जा चुका हनदा है अगस 2018 दे विच ते उस तो बाद सूबे सरकार जैनी की पंजाब गावर्मेंट वलों और बनदा नोटिफिकेशन भी किता जा चुका हनदा है जनर्वी 2019 दे जज राजन गुपता दे फैसले तो बाद एचीज फ़स्ट हो चुकी हनदी है कि हुन बेद भी देना जुड़े अप होए मामलें दी परताल पंजाब पुलसी करेगी जो कि विधान सबादावी रेजिलूशन मता हनदा है जिस तो बात उतले पद्दर दे उतले एक वक्रे किसम दी कारवाई शुरू होंदी है उन एना तमाम महीनिया दोरान जेडी चीज पब्लिक डोमेंदे बिच नहीं आई होंदी ओ ए होंदी है कि केंदर सरकार ने मिनिस्ट्री और पर्सोनल ने सेक्शन 6 अपना नोटिफिकेशन नहीं किता यानि कि CBA यी तो जाच नो वापस लेके पंजाब सरकार नो देन दारा अजे भी पद्रा नहीं होया जनरी दे इस फैसले तो बाद भी नहीं किता जान दा ते जून दे महीने जून 2019 दे वेचे कुछ ही महीने बाद CBA भलों एक क्लोजर रिपोर्ट कैंसलेशन रिपोर्ट मुहाली दी CBA अधालत दे विच फाइल करती जान दी है खुने एक बॉंब शेल होंदा है एक बहुत बड़ी कारवाई होंदी है क्योंकि एक पासे दा पंजाब इदान सब दा रेजोलुशन जनर्वी 2019 दा पंजाब अते हराना हाई कोर दा फैसला है कह रहा होंदा है कि परताल पंजाब पुलस करेगी लेकिं दूसरे पास से चुप चुपीते CBA बलनों closure report फाइल कारती जान दे जिस विच क्या जान दा है कि मुल्जमा दे के लाव कोई भी जानकारी कोई भी सबूत नहीं कठे हो पाए ने हला कि CBA बलनों closure report नो दाखल कारती हैं समय कई चीजां कई डिटेल दितिया गई है जिना विच ए दस्या गया कि handwriting match नहीं हुई पोस्टर कार्ण होंदा है उस case दे बिच जड़े भी मुल्जम हैगे ने जिना दे उत्ते पंजाब पुलस ने दूशन लाए होंदेने की इना मुल्जमा बनों पोस्टर बेदभी करनवाले पोस्टर लिखे गए अपने हत्था दे नाल ओ हैंड राइटिंग मैच नहीं दिते यनी के महिंदर पाल बिट्टू जिसने की हला की मुग्गेदी अदालत दे सामने ए बयान भी दित्तासी की भेधभी दे बिच उसती इन्वाल्मेंट है लेकिन बाद दे बिच वो इस बयान तो भी मुक्रिया कोड दिपिच दिते गये अपने बिच दिते गए अपन क्योंकि जदो जनवरी 2019 दे विच हाई कोट ने CBA दे काउंसल तो केंदर सरकार तो पुच्छा कि तुसी बेदबी दे मामला दे विच की कारवाई कार पायो। उस वक्त उना वन्नों कुछ ज़्यादा दसन्नू नहीं सी उना वन्नों ज़्यादा गल्ना बाता नहीं कितियां गईयां। एक यूज दे किते जनवरी 2019 तो लेके जून 2019 दरम्यान CBA वन्नों जड़ी भी कारवाई अगे तोरी गई उस दा लबो लबाब AC की CBA ने तेरे सचे सौदे दे जड़े भी समर्थक संद उना नों क्लीन चिट देती सी। उना दे खिलाब कोई भी सबूत उना ने नहीं पाया थे अदालत दे विच एस मुकदमे दी क्लोजर ली कैंसलेशन ली अरजी देती। CBA क्लोजर रिपोर्ट तो बाद एक सियासी पुचाल आ चुका सी ते एस तो बाद शुरू होई एक लंबी जोड़ी कानूनी लड़ाई। CBA क्लोजर बाद शुरू होई एक सिट बरकरार रखी गई SPS परमार नो इस सिट दा मुखी लाया गया। CBA क्लोजर बाद शुरू होई जोड़ाई। उसी हरान होंगी कि शेदे पहला जेहा मौका सी जिनों की अदालत ने मुल्जमा दे कहे उते SIT दे हैड़नू बदलता रनवीर सिंग खटडानू जनवी 2021 दे विच इस जांच तो हटाता गया लेकिन एस फैसले दोरान भी जदों डिमांड एवी हुंदीरी कि इस मामले दे विच था CBI बनों क्लोजर रिपोर्ट दिती गई है मानियोग अदालत ने एस साफ फैसला देता है सिंगल जज़ दा एवेंच सी जस्टिस अमोल सिंग जड़े हैगे ने उना दी ये अदालत सी उस बनों कहा गया कि इस मामले दी परताल ता पंजाब ही करेगा यानि कि सेंट्रल ब्यूरो फ इन्वेस्टिगेशन को ये परताल नहीं बन दी तो दोस्तो 2021 दे इस फैसले तक दो जेहे फैसले पंजाब आते हर्याना हाई कोड दे जस्सिस राजन गुपता दा जनवरी 2019 दा ते इस जज़ दा इस बैंच दा 2021 दा फैसला इस थापत कर चुके से की बेद भी दे मामले दी जड़ी हम परताला है गया ने ओस सेंट्रल ब्यूर ओफ इंवेस्टिगेशन नहीं कार सक दी हलाकि बेद भी मामले दी परताल नूँ पंजाब पुलस कोल ही रखन दे हाक बिच आए पंजाब आते हराना हाई कोड दे जनवरी दोहजार इकी दे इस फैसले दे बीच जड़ी कमजोरी पंजाब दे पक्खो रही ओ एसी की सीवे दी क्लोजर रिपोर्ट नूँ बेशक अदालत ने नहीं मन्या लेकिन इस चीदी खुल देती गई कि मुल्जम फ्रीद कोड दी हेट ली अदालत जित थे इस मामले दा ट्राइल इस वक्त तक शुरू हो चुका सी उस दे विच एस क्लोजर रिपोर्ट दे विच जेडी वी गल्ला सीवे ने कही है ने उना नूँ वर्थ सकदेने उना फैक्स नूँ आन रिकॉर्ड ले सकदेने पंजाब दे पक्षों एक कमजोरी सी क्योंकि CBA दी कैंसलेशन दे क्लोजर रिपोर्ट डेरे सचे सौधे दे समर्थका इस मामले दे मुल्जमा दे हाक दे वे जारी सी पंजाब सरकार दे उस दे कानूनी पक्षवनों एज़दा कोई सक्त विरोध नहीं किता गया लेकिन Central Bureau of Investigation ने इस फैसले उन दो फैसले आ चुके सी दोहजार उनी ते दोहजार इकी दे इना फैसले दे खिलाब सुप्रीम कोर्ट दा रोकिता ते सब तो तसली दी काले ऐसी कि सुप्रीम कोर्ट ने CBA दी अपील नो नहीं मन्या हलाकि Law Point इस केस दे भी चूपन रख्या गया हुँ दोस्तों मसला जिड़ा CBA ने सुप्रीम कोर्ट दे विच लगई जो रख्या अधालत दे सामने हो एसी कि राजजावलो सुप्रीम कोर्ट दे विच होई एस मुकद में बाजी दोरान CBA ने कई अजेह केसां दा हवाला दित था जित्ते की राजजावलों CBA नो केस रैफर किते गए लेकिन जदों ओ पार्टियां जोकि सत्ता तो बार सन सत्ता दे विच वापस आईयां जिना दे खिलाफ एप पड़ताला CBA दियां केंदरित सन उनना ने वाप पड़ में अनुएन इन्वेस्टिकेशन दो रखन दी परोड़ता ते हमायता कार दे सी लेकिन इस दे बावजूद सुप्रीम कोट ने लौपॉइंट नो ओपन रख्या यानि कि सेक्शन 5 सेक्शन 6 दे तहत राजबनों जी जान सीबे नो देती जान दिया उसनों वापस क उसनों लेया जा सकता है लेया जाना चाहीद है इस लौपॉइंट दे होते क्योंकि हेटली अदालत तान ये भी कोई पका फैसला नहीं सी सुनाया इस लौपॉइंट नो ओपन छाड़ दे होया सुप्रीम कोट ने सीबी एई दी उस अपील नो ठुकराता ते केहा कि बेद कोट दी अदालत दे बिच इस मामले ते ट्रायल ते मुकदमे दी रफ्तार ने भी तेजी फड़ी दोस्तो उस तो बाद SPS परमार दी SIT ने अतना काम किता गुर्मीत राम रहीम नो भी कोईशनेर पेज़ा गया ते गुर्मीत राम रहीम नो इस केस दे बिच नामज़त कि किता गया ते फाइनली SIT दी रिपोर्ट दे बिच केहा गया कि इस पूरी दी पूरी भेर्वियां दी साज़शता साज़शकाडा गुर्मीत राम रहीम सी हलाकि एस वक्त तक ओ चार जेड़े पगोड़े जो की देरे सच्चे सौदेर ना जुड़े हो इसन संदीब गिरफतार कर ले जानदा है फुलिस वनों गिरफतारी उपरंद परदीब कलेर ने 104 CRPC दे जेड़े बयान है गे ने उचन्डीगर दी अदालत दे बिच दर्ज कराए बेद भी दे इस मामले दे बिच मुल्जम कई सन गुनमीत राम रहीम तो लाके हेटले पदर दे टेल ए परदी मौत हो जान दिया लेकि जिरे बाकी दे बचे मुल्जम और किसी ना किसे बहाने या किसी ना किसे प्ली नो लेके पंजाब आते हर्याना हाई कोर्ट ता रुख कर दे रहे तुसी इमैजिन करो कि फरीद कोर्ट दे बीच चाल दे होए इस मुकदमे दे बीच अपनी गुर्मीत रामरहीम नो नॉमिनेट किता गया गुर्मीत रामरहीम भी हाई कोर्ट पहुंच आता है ते उसे हाई कोर्ट दे विच पिछले डेड़ दो साल दी बखदमे बाजी तो बाद 11 मार्च दा फैसला आता है दोस्तो 2019 दे 2021 दे पंजाब अते हर्याना हाई कोर्ट दे सिंगल जजां दे फैसले नो ओबर रूल कर दे होया 11 मार्च दो जस्टिस बिनोध परदवाज ने फैसला सुनाया कि जिमें ओना दा एक सिंगल जज़ दा बैंच है उमें ही पहले भी जड़े फैसले सुनाये गए ने और सिंगल जजां दे बैंच ने सुनाये ने ते इस क्योंकि सुप्रीम कोट दे विच जदो CBI गई सी इस मामले दे खिलाफ यानि कि पंजाब नो जांच सौंपन दे खिलाफ उस वक्त सुप्रीम कोट ने लौपॉंट नो सेटल नहीं सी किता लौपॉंट नो ओपन रख्या गया सी तो उसे रोशनी दे विच सब सेलेंशो न आदे प्रिंसिपल दी वर्तो कारदे होया ओई साब सेलेंशो जिस दा मैं जिकर अपने रिपोर्ट दी शुरुआ दे विच किता सी यानि कि सुप्रीम कोट ने जो कीता इस जांच नो पंजाब सरकार ते पंजाब पोलस दे हवाले कीता लेकिन उस दे विच सुप्रीम मते दी की लेगालिटी है इस सारे लॉव पोइंट उते ओपन जड़ा पोइंट छट दे होया सुप्रीम कोट ने अपना निरना सुनाया सी ते इस फैसले लुप पंजाब दे हाक विच दिता सी लेकिन लॉव पोइंट उते फैसले नहीं सी जस्टिस पारदवाज दे इस इक पास से था सब सैलेंशो से दांत दी वर्तनों कीती गई लेकिन दूसरे पास से रेफरेंस एसी कि जड़िया पहली है दोहजार निया दोहजार निया दालता दे फैसले सान ओभी सिंगल जजज बेंच दे फैसले सान तो एक लारजर बेंच यानि कि ज़्यादा जज़ा लेकिन हैरानी दिकाले इसी कि इस फैसलां सुनाने समय गुर्मीत रामरहीम निक बहुत बड़ी राहत जड़ी दिती गई। इस केस दे बिच चाल दे होई ट्रायल जिसने की महाली दी विशेश CBA अदालत तो लेके फरीद कोड दी अदालत पंजाब अते हर्याना हाई कोड दीयां तिन तिन अदालतां सुप्रीम कोड तक पूरे दे पूरे केस नूँ पिंग पॉंग होंदा हुए वेख्या है उस केस नू रोकता गया उस दे ट्रायल नू रोकता गया सब तो हैरानी दी गाल सी कि की इस मामले दे बिच ट्रायल लग गए नहीं सी तो रहा जा सकता एचीज होर भी जमदीर हो जानती है ज़़ों आपां परदीब कलेर दी स्टेटमेंट देख दे हैं 144 CRPC दे बिच बैन ते एवी के तफाक सी की परदीब कलेर दे 104 CRPC दे बैन जिसने वज़ गुरमीत राम रहीम थे शने ना लेया गुला नरेश कुमार ते कई होर अजे है को एक्यूजड वी अदालत दे वीच इसे फैसले दे उत्ते राहत लैन विच कहा में आप होंगे। पुर दे पुरे मामले दे पक्खों, कटना, चक्कर दे पक्खों, CBA ते जड़ा स्टैंस अदालत दे वीच ले बड़ा महतपूरन है। प्रटाल दे वीच उस वक्त ले आया जानता है, जदों की उस वनों कोई तथ कड़े जान दी उमीद ते आस होवे। ज़े तो CBA ने खुद ही अदालत दे वीच लिखके देता कि उनों कोई प्रूव, कोई एविडेंस, कुछ जहां नहीं मिल रहा, ते वो इस मामले दे वीच क्लोजर रिपोर्ट या कैंसलेशन रिपोर्ट फाइल कर देने, हैरानी दी गल एह है कि सुप्रीम कोर्ट तक सें इन्वेस्टिकेशन CBA नों पेश दी जावे, ते करते हो नों तो वापस बला ली जावे, ज़े CBA चांदी है कि एस लॉप पॉइंट दे फैसला होवे, फाइनल होवे, फिर भी एक चीज जो कि बड़ी कॉमन सेंसिकल, बहुत लोजिकल गाल है, ओ एह है कि कोई जाच एज इन्वेस्टिकेशन दे लिंक कोई सुराग अजेहार मिलनी पाया, CBA ने खुदे लिखके देता कि असी कुछ कट नहीं पाया, तेन साड़े तेन चार साला दे अरसे दोरान, तो उस तो बाद इस केस दे ना चिपके रहन दा अधार CBA की है, क्यों है, CBA ने इस मानियोग अ दालते सामने भी हर तक्रीर ते दलील नू देन दी कोशिश की थी, कहा कि असी ता पड़ताल कर दे पए सी, असी भी लाक दा इनाम मुल्जमा दे उत्ते रखे असी, असी वाइस लेड अनालिसिस करवाए, असी फिंगर प्रिंट मैचिंग टेस्ट कराए, असी लाइ डिट असी ता दिल्चस्पी दखान दी हुई वेखी है, कि उननों ओस मुकदमे दे मुतलक कोई अजेहियां चीजां मिल गया होन, अजेहें तथ लाब गये होन, अजेही कोई कडियां ना जुड़ गया होन, जो कि ओ अदालत दे विच इन्टरस्ट अफ जस्टिस थापत करना च जालता दे इना मुकदमे दे विच एन्टी दिल्चस्पी क्यों दखा रहे ने, नीडलेस टू से की गुरमीत राम रहीम नू परोल तो बाद परोल दिती जारी है, उसनों राहता चुटियां दिती जारी हैं ने ते लोग सबाद चोना तो पहला, उसनों दो-दो महीने तक जेल तो बाहर ले आके रख्या जानदा है, इस दे पिछे दे राजनेतिक कारण की ने, अज देश दियां, एंफोर्समेंट एजनसियां दे उते, एडी दे उते, आईटी दे उते, या फिर सेंटर ब्यूर अफ इंवेस्टिगेशन दे उते किस किस किसम दे दूशन लाग देने, किस किसम दे इलजाम लाग देने, मैं उना इलजामा दे भी जाना नहीं चाहांगा, लेकिन बेद भी देना जुड़े हुई इस अत सम्वेधन शील मामले, ते उस देना जुड़े हुई एक बहुती रसूकदार डेरे, जो की वोटना दी सौदे बाजीली मशूर है उस लई, उस दे हाक बिच पुगदी हुई सेंटरल ब्यूर ओफ इंवेस्टिगेशन एजनसी में नूँ हैरान भी कर दी है, ते परेशान भी कर दी है, ते शायदे ही कारण है कि मैं बेशक मान्योग जजज साहब ने सब सलेंशो दा प्रिंसिपल वर्त के, तो सारी तकरी पूमी का है इस मामले दे विच एक मुल्जम जिस दे खिलाफ हुन 104 CRPC दे बयान दर्ज हो चुके ने, दोस्तों इस चीज नूँ समझना जरूरी है, अज जे सेंट्रल ब्यूर ओफ इंवेस्टिगेशन तो कुई पुछन बाला होवे, ओ एस चीज दा हवाला दे रहे ने क जी असी फिंगर प्रिंट, असी हैंड राइटिंग, असी लाइट डेटेक्टर, असी वोइस लेर अनालिसिस टेस्ट, इस सारे टेस्ट कर रहे ते सानू सबूत नहीं लबबे, जेडियां दो साद्वियां दे बलतकार दे बामले दे विच एसे CBA ने परताल करके गुर्म साद्मियां दे गवाहियां ही सी जिसने की गुर्मीत राम रहीम ने सलाखा दे पिच्छे पचाया, जिस तो बाद जाच एजनसी दा ती हिम्मत भी बदी, उस तो बाद ही उस सारे दे सारे अधारे भी एक्टिव होए, ते आखिरकार होर मुकदमे दे बीच भी उस ता ट् CRPC दा बयान है, ते ओ धर्ज होजन दा उस तो बाद भी की Central Bureau of Investigation एक कहेगी कि डेरे सचे सौधे दे, ये जडे होर को एक्यूस्ट हैगे ने ना दे खिलाफ उसनों कुछ नहीं लब्या, कि अजे भी एजांच एजनसीयां ये अधारे गुर्मीत राम रहीम दे, पखविच कोड दे भी चुनोती देनी है, नहीं देनी है, लारजर बैंच दे अगे, पंजाब सरकार किमे होर मजबूती देना अपना पाकर रखे, इस बारे कोई गालक चर्चा की शबता किसी स्यासी पार्टी ने नहीं अपने मुहो कड़िया, आज किते नव जो सिंग सिदू, आज किते है कुमर बीजे परताफ, आज किते है कि ये कांगरस दी, ततकाली कांगरस आज ता बीजे पीच है गे रहे ना सुनील जाकर्ड, कैप्टन अबरिंदर सिंग, इना दी लीडर्शिप पंजाब दे मुख मंतरी पगवानतमान, इक भी शब देना बल्लों नहीं आया, प बेद मियां दे, मुकद में उत्ते, रोक लाती गई है, तो साड़ी एक पॉलिटिकल पार्टी दे, एक भी लीडर ने, एक भी शबद, मैंनों नहीं कटो कट सुनाई दिता, जो बोले होगे, तो दोस्तों, आज रिपोर्ट लंबी होगी, क्योंकि बहुत ही टेकनिकल, पे गल्ला बातनों रिलेट नहीं कार सकता, आपनों ता तथा, लोजिकली, रैशनली गल्ला बातनों करना चाहिदा है, एही मुनासब है, लेकिन फैक्ट एही है, कि जे सब साइलेंस रहेंगे, तक कदे न कदे, ओ फड़े जानगे, चाए फिर नॉर्मल कचेरियां, अदालता अदे बिच फड़े जान या फिर लोग का लिक के चेरियां दे बिच फड़े जान या बेनकाब होन, आज दिस रिपोर्ट नो मैं एते ही विरामदांगा, आस करांगा तुसी इस लंबी रिपोर्ट दे बिच्छों कई चीजां जानकारी हासल कर पाए होंगे, ठीक लगी ह होएगी तो इसनों शेर जुरूर कर दे हो, बहुत बहुत आनवाद इस रिपोर्ट नों वेखन लिक हो, रिपोर्ट लाएके छेती हुन दिया मुलाकात, शुक्रिया